Good morning students. आज हम इंग्लिश में एक COMPOSITION पढ़ेंगे, my FAVOURITE TEACHER या फिर my favourite person, मतलब कि जिसे आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हो या फिर हो गया कि आपका जो FAVOURITE TEACHER है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। There are about eighteen teacher in our school, all are very able and hard working. हमारे स्कूल में एटीन टीचर है और सभी के सभी टीचर जो है वो बहुत ही हार्ड वर्किंग करते हैं, यानी कि बहुत ही मेहनत से काम करते हैं। I love and respect them all. मैं सभी की रिस्पेक्ट और सभी से प्यार करता हूँ। बट शेरी, यहाँ पर जो आपका FAVOURITE TEACHER कोई भी होगा उनका नाम आप यहाँ पे लिखेंगे, is my most FAVOURITE TEACHER. किसी का भी आप हमारे स्कूल में जितने टीचर हैं उनमें से जो आपको सबसे अच्छा टीचर लगता है यहाँ पर आप उनका नाम लिखिएगा। He is thirty five year old, उनकी उम्र जो है पैंतीस साल की है, थर्टी फाइव ईयर ओल्ड है। He is M S C and B Ed. अगर यहाँ पर कोई शीरी की जगह आ, कोई अगर फीमेल टीचर है तो यहाँ पर मिसेज या मिस आएगा और ही की जगह शी आएगा। हम्म, ही की जगह फिर शी आ जाएगा। He is the most popular teacher in our school. वो हमारे स्कूल के बहुत ही पॉपुलर टीचर हैं। All the student love him. सभी बच्चे जो है वो उनको बहुत ही प्यार करते हैं। ही टीच अस साइंस, वो हमें साइंस पढ़ाते हैं। He has many qualities of head and heart. उनमें बहुत सी क्वालिटीज़ है जो कि बहुत ही अच्छी, आ, मतलब क्वालिटीज़ है और वो बहुत ही आ, दयावान है और बहुत ही काइंडफुल है। He get up early in the morning and goes out for a walk. वो सुबह जल्दी उठते हैं और वॉक करने के लिए यानी कि सैर करने के लिए जाते हैं। ये हम किनके बारे में बात कर रहे हैं? टीचर जो आपका FAVOURITE TEACHER है या जिसे आप बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। He take exercise in the open, और वो एक्सरसाइज करते हैं मतलब ऑन द ओपन यानी कि खुले मैदान में। आपको पता है एक्सरसाइज करने से क्या होता है, हमारा ब्रेन और हमारा हार्ट जो है वो बहुत ही, अ, मतलब और हमारा माइंड जो है वो बहुत ही फ्रेश हो जाता है। तो हमें एक्सरसाइज जो है वो डेली करनी चाहिए। He is never late for the school. वो कभी भी स्कूल लेट नहीं पहुंचते हैं। He is regular and punctual. वो रेगुलर आते हैं और पंक्चुअल आते हैं, मतलब कि हमेशा टाइम से आते हैं और टाइम से ही जाते हैं। He is always well dressed. उनका पहना, कपड़े पहनने का तरीका और बहुत ही अच्छा है। He does not smoke और ड्रिंक, और वो कभी भी कोई भी स्मोक वगैरह नहीं करते हैं। He keep strict discipline in the class, और वो हमेशा क्लास में डिसिप्लिन के साथ ही क्लास में सभी बच्चों को रखती हैं। He does not punish the student. वो कभी भी बच्चों को पनिशमेंट नहीं देते हैं। Still the still the student are afraid of him. इससे कि क्या होता है कि बच्चे जो है कभी भी उनसे म-, मतलब डरते नहीं है। जो भी उन, अ, बच्चों को कि, अ, कोई प्रॉब्लम आती है तो वो खुल के मतलब खुले दिल से, अ, टीचर्स को जो है वो बता देते हैं, वो डरते नहीं है। He is very hard working. वो बहुत ही मेहनत से काम करते हैं। His way of teaching is very fine. उनके पढ़ाने का तरीका बहुत ही अच्छा है। He is the master of his SUBJECT वो अपने सब्जेक्ट में जितने भी पढ़ाने का जो उनके उनके सब्जेक्ट है वो उनमें क्या है मास्टर है, यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं। He make us to understand the difficult topic easily जितने भी डिफ़िकल्ट टॉपिक आते हैं वो ईजिली से बच्चों को समझा जाते हैं उनके, क्योंकि पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा है। He shows hundred percent result every year उनका रिज़ल्ट जो है हंड्रेड परसेंट हर साल आता है। He is a good speaker वो बहुत ही अच्छे बात कर, उनका बात करने का तरीका बहुत अच्छा है। और इसके साथ साथ वो क्या है he is the incharge of the school sports वो स्कूल के भी इंचार्ज है स्पोर्ट्स में। He prepare the student for debates वो बच्चों को तैयार कराते हैं डिबेट्स के लिए। His colleagues love him उनके जो कोलीग्स हैं, यानी कि उनके बाकी की जो आ, मतलब बाकी का जो स्टाफ है वो सभी उनसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं। हमें उन पर क्या है proud of we are proud of him may he live long God उनकी उम्र को लंबी करे। तो ये था आपका एक my favourite person और या फिर द पर्सन जो आपको बहुत ही ज़्यादा जो जिसको आप बहुत ही ज़्यादा पसंद पसंद करते हैं my favourite person या माई my favourite teacher इसको आप अच्छे से लर्न कीजिए हम्म, और लर्न करके कॉपी में ज़रूर लिखना ठीक है? तो आज के लिए ये इतना ही। चलिए ठीक है ओके बाय।